Hey guys, welcome back. It's Arpita. I hope you all are doing extremely well. In today's video हम एक लुक क्रिएट करने वाले हैं। तो मैं वीडियो बनाने से पहले कुछ भी प्लान नहीं करती हूँ, जो भी फ्लो में होता है मैं वही क्रिएट करती हूँ। सो लास्ट तक ज़रूर देखना to see the final look. मैं पहले से नहीं बताना चाहूँगी but it is going to be a very elegant makeup look. तो पहले तो इन टुडेज़ वीडियो मैं बहुत सारे न्यू प्रोडक्ट्स यूज़ करने वाली हूँ। जो भी प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ किए हैं सबके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करने वाली हूँ। सो फर्स्ट फर्स्ट यूज़ करने वाली हूँ, तो मैं भी थोड़ा सा you know excited थी कि कैसा रहेगा, क्या रहेगा, मेरे स्किन पे कैसे लगेंगे, क्या लगेंगे, but they were looking so good. पहले तो मैंने न्यू फाउंडेशन यूज़ की है, this is by MyGlamm, it is super serum foundation. बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा कवरेज दिया है, डेली यूज़ के लिए बहुत अच्छा है। एंड then मैं creamy blush and concealer use कर रही हूँ क्लेंस्टा एंड Daughter Earth का। एंड पाउडर मैं SUGAR Cosmetics का यूज़ कर रही हूँ to set everything up. And मैं ये जो ब्रश यूज़ कर रही हूँ ना, this is by Maybelline, उन्होंने सेंड किया था, बहुत ही अच्छा ब्रश है। एंड then सबको सेटअप कर लेने के बाद मैं नेक्स्ट करूँगी powder blush and powder highlighter apply. You know जब आप क्रीमी ब्लश एंड हाईलाइटर लगाते हो तो बहुत ही नेचुरल लुक देते हैं। सो, थोड़ा सा मैं पाउडर ब्लश एंड हाईलाइटर भी लगाऊंगी सो that मेरे जो फीचर्स है वो एनहेंस हो एंड अच्छे से दिखाई दें। तो अभी मैं केरला में रहती हूँ, केरला में बहुत ह्यूमिडिटी है, यहाँ पे टेम्परेचर थर्टी फाइव तक है। थर्टी फाइव में भी इतना बाप रे, मेरे जो स्किन है बहुत ही क्रेज़ी क्रेज़ी तरीके से <laughs> आजकल you know act up कर रहे हैं। तो बहुत ही डर लग रहा है कि क्या होगा मेरे स्किन के साथ। जब भी मैं मेकअप करती हूँ मैं बहुत ही डरती हूँ, बट एनीवेज मैं ट्राई करती हूँ कि मैं अच्छा खासा प्रोडक्ट, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट यूज़ करूँ सो that मेरे स्किन प्रोटेक्टेड रहे, ख़राब ना हो। सो, जो भी प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ की हैं सारे सारे बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स हैं। वैसे जो मैंने फाउंडेशन यूज़ की है उसमें एस पी एफ भी है, तो वो आपके स्किन को वैसे ही बहुत ही अच्छी तरीके से यूवी रेज से प्रोटेक्ट करता है। मैं अपने फेस को ना थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हूँ। I am using this contour powder, like bronzer powder by Pose Cosmetics. And then मैं एस एफ आर कलर्स का hated with love palette use कर रही हूँ, उसमें से ये ब्यूटीफुल ऑरेंजी शेड यूज़ कर रही हूँ। समर्स है तो थोड़ा सा समरी वाइब तो चाहिए ही चाहिए। And then I am using a blue shade from the same palette and मैं इसको एज अ काजल यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सा स्मोकी लुक देने वाली हूँ। एंड then मैं थोड़ा सा ग्लिटर लेके अपने जो लास्ट लाइन एरिया है वहाँ पे अप्लाई करूँगी सो that मेरे जो आईज़ है वो स्पार्कली स्पार्कली लगे। एंड then हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। I will use a lipstick. मैं लिपस्टिक में क्या अप्लाई करूँगी हमेशा कंफ्यूज रहती हूँ, क्योंकि आज वैसे ही मेरे I look इतना you know उभर के नहीं आ रहा था because I used all the like neutral shades and थोड़ा सा मैंने काजल ही ब्लू लगाया था, तो मैंने सोचा कि न्यूड शेड के साथ ही जाते हैं। तो न्यूड में मैंने पिंकिश न्यूड पे गई एंड बहुत ही अच्छा लग रहा था। लेकिन जब आप न्यूड शेड अप्लाई करते हो ना, मेक श्योर कि आप थोड़ा सा लिप लाइनर वगैरह यूज़ करो सो that वो आपके स्किन टोन को वॉश आउट ना करे एंड वैसे ही आपके लिप्स को बहुत ही you know define करते हैं अच्छी तरीके से लिप लाइनर्स। तो ये वाला शेड मैं यूज़ कर रही हूँ। ये लिपस्टिक भी न्यू है तो मैं इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, आप ज़रूर चेकआउट करना। So this is the final look and मैंने ये जो नेक पीस लगाया है this is from Andaman and जो इयरिंग्स ली है this is from Ooty and ये जो टॉप पहना हुआ है दिस इज़ फ्रॉम हाँ बागडोरा दार्जिलिंग। सो यहाँ से वहाँ से यहाँ से वहाँ से चीज़ें मैंने जो भी रखे हुए थे तो मैंने मैं सोचती हूँ कभी कभार अगर लुक क्रिएट करती हूँ तो उनको पहनूँ। सो मैं मिलती हूँ बहुत जल्दी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.